हेलो फ्रेंड्स, मैं आज खड़ा हूँ श्री महाकाल धाम शिव धाम समसेरिया। तो ये आपका पड़ता है दुर्गन धाम समसेरिया के पास में। तो मैं आज मुझे मौका मिला यहाँ आने का और गुरुजी लोगों का आशीर्वाद लेने का। तो मैं इधर आया था तो मैंने दर्शन किया, तो मैं सोचता हूँ आप लोगों को दर्शन कराऊँ। और इस धाम की जानकारी हमें जो है मेरे एक मित्र हैं, उन्होंने दी, वो अपना परिचय दें।
जी, मेरा नाम अतुल तिवारी है और मुझे जो जानकारी थी उस जानकारी के माध्यम से मैंने भैया को अवगत करवाया। बाकी जानकारी का प्रसारण इस अमेठी चैनल पर हम चाहेंगे कि इसका प्रचार प्रसार अच्छे से करें।
मैं धन्यवाद दूंगा भाई का, इन्होंने मुझे बताया, इतनी अच्छी जानकारी दी। अब मैं आया हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे गुरुजी लोग हैं यहाँ पे इस शिवधाम में, महाकाल शिवधाम में। तो देखिए, पहले हमारे सामने एक गुरुजी हैं, ये काफ़ी प्रख्यात हैं, श्री सुभाष पांडे जी, काफ़ी अच्छे कथावाचक हैं। मैं चाहूँगा दो शब्द कुछ कहें पहले, तो आगे मैं कुछ बताता हूँ।
जय जय श्री सीताराम। सभी को जय सियाराम, जय माता दी, जय महाकाल। आज हम सभी पावन धाम समसेरिया भवानी के अंतर्गत एक धाम और है, श्री शिव धाम महाकाल धाम, जहाँ पे प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी सुंदर सा कार्यक्रम श्री राम कथा ज्ञान यज्ञ का आयोजित हुआ है। और इसके आयोजक हमारे महाराज जी उपस्थित हैं, जिनका नाम काली कमली वाले बाबा और पागल बाबा के नाम से भी जाना जाता है। प्रतिवर्ष सुंदर सा बड़ा भव्य कार्यक्रम ये आयोजित करते हैं, जिसमें बहुत सारे व्यास, बहुत सारे विद्वान प्रतिवर्ष आते हैं और अपना परिचय कथा के माध्यम से सभी लोग इस मंच के माध्यम से देते हैं। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे कथा का एक सुंदर पंडाल भी लगाया गया है और आज कथा का तृतीय दिवस है। और बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा इस चैनल के संचालक भैया को, क्योंकि इस चैनल को हमने देखा भी है, बड़ी सुंदर सुंदर जानकारियाँ इस चैनल में अमेठी स्टार अमेठी इस चैनल में हमको मिलती हैं। तो आप सभी से निवेदन भी है कि इस चैनल को देखें और सुंदर सुंदर जा, जानकारियों से अवगत हों। जय श्री सीताराम जी।
गुरुजी को धन्यवाद देना चाहूँगा। इनके कंठ में, इनके मुखमंडल में, इनके में काफ़ी ज्ञान है, सरस्वती जी का आशीर्वाद है, लोग उनको काफ़ी अच्छे से सुनते हैं और मैंने भी सुना है काफ़ी अच्छा कथा और भी जो जानकारियाँ हैं धार्मिक इनके मुंह से अच्छी लगती हैं। तो जब भी इनकी कथा हो तो आप सम्मिलित हों और गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करें। अब मैं चाहूँगा कि जो जिस धाम में आया हुआ हूँ तो उस धाम के लिए गुरु जी हैं, पागल बाबा नाम से फेमस हैं, लेकिन ये फेमस पे मत जाइए, नाम ज्ञान के लिए पागल, भक्ति के लिए पागल, इस तरह से उनका पागल बाबा हैं। और काफ़ी बार ये समाधि भी लिए हैं, अग्नि की कुछ मतलब समाधि होती है, कुछ ऐसा इस तरह का भी इन्होंने किया है, काफ़ी फेमस हैं। और बाबा के धाम में आया तो मेरा परिचय हुआ, तो मैंने भी इनसे आशीर्वाद लिया। तो मैं चाहूँगा कि कुछ इस धाम के बारे में जानकारी दें ताकि आप लोगों को इस धाम के बारे में जो कुछ अच्छी जानकारी प्राप्त हो। तो बाबा जी।
जी, <clears throat> सबसे पहले मैं समस्त मीडिया परिवार को आशीर्वाद प्रदान करता हूँ। उसके बाद अपने स्थान के बारे में, सबके स्थान के बारे में कुछ बताऊंगा। यहाँ कथा, भागवत, भंडारा, रामायण चलता रहता है और शिव जी की स्थापना हो चुकी है। चार दिसंबर को सर्वश्रेष्ठ श्रेष्ठ देव शनि महाराज, जिनको शिंगणापुर शनि महाराज कहा जाता है, जो सब ग्रहों के राजा हैं, उनकी स्थापना चार दिसंबर को होगी। और मैं विश्व कल्याण शांति के लिए, समाज सुधार के लिए अपने आप को इक्कीस मरतबा अग्नि समाधि के रूप में दर्शाया। अग्नि बार बार मुझे छूती रही, लोगों ने देखा और अग्नि माता वरदान दिया। उस वरदान के तहत मैं खड़ा हूँ और लोगों को आशीर्वाद देता रहता हूँ। आप सबके सहानुभूति अनुसार यह जो धाम है शिव धाम दुर्गन भवानी समसेरिया के प्रांगण में, नेक्स्ट बगल में, ये ग्यारह मंजिल बनने का संकल्प है। और यहाँ तमाम भूखे दुखे गरीबों की सेवा ही होगी, जो अपंग हैं, चल नहीं पाते हैं, खाने के लिए मोहताज रहते हैं, जिनको असहाय कहा जाता है, मैं उन्हीं की सेवा के लिए, अर्थात पूरे विश्व की आ, कामना के लिए मैं सदैव तत्पर रहता हूँ और भगवान शिव से निवेदन करता रहता हूँ। इसीलिए मैं साधना करता हूँ। हर हर महादेव, जय शिव।
तो अभी आप पागल बाबा के नाम से फेमस हैं, लेकिन बहुत ज्ञानी हैं। और इनकी एक खूबी मुझे लगी कि इनके जो खड़ाऊ हैं दर्शनीय हैं। मैं दिखाना चाहूँगा पैर की तरफ, इस तरह के खड़ाऊ शायद ही कोई साधु संत पहनते हों। काफ़ी हैवी हैं और मतलब अगर अपनी स्टाइल में बोला जाए तो काफ़ी स्टाइलिश हैं और ये काफ़ी हैवी हैं। तो पाँच किलो तक संभावना है इसकी होने की। और ये पहले ज़्यादा हैवी खड़ाऊ पहनते थे, फिर एज के हिसाब से उन्होंने कुछ अच्छा अभी और बढ़ाएंगे, गुरुजी कह रहे हैं कि अभी बढ़ाएंगे इसको। ये ये भी एक तरह की इनकी तपस्या है। अब इस धाम के शिवलिंग के दर्शन करते हैं हम लोग। और ये देखिए, ये एक शिवलिंग है, बहुत ही सुंदर और फूल माला से सुसज्जित। और यहाँ पे देखिए नाग देवता हैं उनके, और ऊपर ये एक कलश लगा हुआ है और चारों तरफ झंडे लगे हुए हैं जैसे कि मंदिरों में होते हैं। और शिव परिवार यहाँ पूरा, गणेश जी और पूरा शिव परिवार यहाँ पे उपस्थित है। और ये देखिए, और ये देखिए यहाँ पे नंदी हैं और ये कलश है। और गुरुजी यहाँ पे अपनी कोशिश कर रहे हैं इसको और जितना अच्छा कर सकें। ये देखिए, और आसपास की सराउंडिंग देखें तो काफ़ी फील्ड है यहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे काफ़ी फील्ड है। और इधर यहाँ पे जो भक्तगण आते हैं उनके लिए छोटा सा फैसिलिटी है बैठने का। और जो है कहते हैं जो भी इस आश्रम में, इस धाम में सेवाएं गुरुजी देते हैं तो यहाँ पे जगह है और उधर कुछ जगह है। और यहाँ काफ़ी प्रतिष्ठित लोग भी इससे जुड़े हुए हैं और आते रहते हैं। और यहाँ पे देखिए ये एक भक्त हैं, ये भी आज आप दर्शन किए हैं, यहाँ पे आप आए थे, तो आप कुछ कहेंगे?
आज इस समसेरिया भवानी दुर्गन भवानी के पावन धरती पर ये जो श्री शिव महाकाल का मंदिर पंडित जी द्वारा शिव महाकाल का मंदिर जो है, जो ये बनाया जा रहा है, निर्माण किया गया है, बहुत ही सुंदर मंदिर का निर्माण है। और यहाँ धार्मिक हर कार्यक्रम आए दिन हुआ करते हैं। पंडित जी का बहुत ही अच्छा स्वभाव है। आप भक्ति में इतने लीन हो चुके हैं कि आपको लोग पागल बाबा के नाम से कहना शुरू कर दिए। केवल भक्ति का ही ये प्रभाव है और भक्ति से आपके सब आचरण सब दिखाई पड़ रहे हैं। यहाँ पर आए दिन कथा रामचरितमानस का पाठ, भक्तों को प्रसाद वितरण, तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो होती रहती हैं। ये मंदिर में बाबा जी का कहना है कि इसको हम ग्यारह मंजिला तक बनवाएंगे और इसको बहुत आगे ले जाने की सोच रखे हैं। और हम क्षेत्रवासियों को ये चाहिए कि मतलब इसका पूरा पूरा ध्यान रख करके और अपना सहयोग प्रदान करके इस पावन भूमि को एकदम निरंतर लगातार इसको आगे बढ़ाने के लिए प्रयास अपना जारी रखें।
सर आपका नाम?
धर्मेंद्र कुमार मिश्र, मैं अमेठी से बिलोंग करता हूँ और मैं आज यहाँ क्योंकि इसी स्थान पर श्री राम कथा भी हो रही थी, श्री पांडे सुभाष चंद्र पांडे के द्वारा कथा मुखारबिंद से, तो मुझे सुनने का भी अवसर मिला और मैं आया यहाँ, मैंने देखा तो मुझे लगा कि अति दिव्य स्थान है समसेरिया भवानी भी और श्री शिव महाकाल जी का मंदिर बहुत ही सुंदर, बहुत पवित्र ये पावन धरती है। और यहाँ पर अभी जो है ये शनि मूर्ति का भी जो है साढ़े पाँच फुट की शनि की मूर्ति है, उसका भी शिलान्यास होना है, चार दिसंबर को होगा। मूर्ति आ चुकी है, बस केवल चार दिसंबर डेट हो है उसके लिए रखी गई है। जो हम लोग धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं, इस हिसाब से जब वो चार दिसंबर उसका मिला हुआ है डेट, तो चार दिसंबर को हम लोग जो है शनि की मूर्ति की स्थापना भी यहाँ करेंगे और साथ साथ महाकाल के इस मंदिर को दिव्य बनाएंगे, हम लोगों का संकल्प है। इति।
मैं आपको धन्यवाद दूंगा, इतनी अच्छी जानकारी दी और मैं चाहूँगा कि आप देखें, काफ़ी अच्छा यहाँ सजा हुआ है। और ये देखिए शनि जी की मूर्ति भी है, मैं दिखा देता हूँ। और आप जब भी इधर आएँ तो इसका दर्शन करें, जो कहते हैं। और ये देखिए यहाँ पे ये आपका ये यहाँ पे ये मंदिर शनि जी का है। अब अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share this video. Thank you.